विहार की सरकार कंट्रोल नहीं कर पाती है, आए दिन हत्या लूट हो जैसे बड़ी पारधात होती रहती है और अपराधी खुले आयम घूम रहा है, मितला छेतर के उपेक्षा किया जा रहा है, मितला छेतर को दबाया जा रहा है, मितला में कभी बाट से ग्रस्त होते हैं, जयारकंड के पास रोजगार है जयारकंड के पास अच्छी शिक्षाय है लेकिन आज आप बिहार में जाके सरकार हो हमेशा देने को देयार नहीं अब कि लोग समाज को बाटने में लगे हुए हैं कहीं हिंदू कहीं मुस्लिम कहीं उची जात कहीं नीची जात बर्ण के आधार पे कास्ट को डिवाइड किया जा रहा है और जो समाजिक समरस्ता है उसमें जहार घोला जा रहा है नमस्कार मैं ब्यूटी गिरी और आप देख रहे हैं जन्हीत आवाजवियं मौजूद हैं दिल्ली के जंतर मंतर पर जहां पर मिथला से चलकर लोग आये हैं और एक मिथला राज की मांग चल रही है यह मांग बेहत पुरानी है समय समय पर मांग उठते रहती हैं आवाज करते हैं आखिर क्यों चाहिए अलग मिथला राज देखिए जब कोई भी राज बड़ा हो जाता है तो उसकी लोएंड ओडर कंट्रोल करना तुरा मुश्किल हो जाता है आज मिथला चेत्र में आए दिन लूट हत्या अपराद होती रहती है और बिहार की सरकार से लोएंड पारदात होती रहती है और अपरादी कुले मगूंगरा है विहार की सरकार कंट्रोल नहीं कर पाती है जिस वेसे हमें लग राज ची की मांग से इस भार जाएगा अलग राज के मांग के दूसरी जो हमारी परिमुत्ता एक यह भी मुत्ता है दूसरी मुत्ता है निद्दा चेतर में एक समय ऐसा था असी की दसक में मितला में बहुत बड़ी बड़ी इंडरस्टी ती जहां पे सूत फैक्ट्री चीनी की मिल फैक्ट्री ऐसे हजारों फैक्ट्रियां थी आज आरजेडी जत्यू के गौवर्मेंट आने के बाद से यह सारे चीज बिलकुन नाबूत कर रख दिया गया है तो पूरे बिहार की दुर्देशा हो गई है पूरा बिहार एक समय पर प्रसिद्ध था अमीर था लेकिन आज जो है पूरा बिहार पिछड़ हुए सिर्फ मितला ने बिहार की तो आज आप देख लो नालंता कितनी विक्सित जिला बन गया बिहार के से घ्रस्त होते हैं कभी सुखार से घ्रस्त होते हैं लेकिन विहार की सरकार के तरफ से कोई प्याहल नहीं किया जाता है जो हमें हमारे दिल को ठेश पहुचाने काम करता है कि ब्रामनु का राज्य और दलितों पिछड़ों पर जो जिस तरीके का अत्याचार होता है अगर म समाज के भी लोग हैं तो आज से हमने छे महीने पहले सबसे बड़ी बात है आप प्रवासी की स्थिति को समझते हैं हम सारे बिहार से मितलांचल छेतर से आए हैं वहां के प्रवासी है यहां पर मजदूरी करते हैं पूरे दिन उसके बाद रात को हमें भोजन मिलता है पूरा कि समस्या है पूरा भियार कहीं न कहीं जाकर मन्दूरी करके बुज़िवसर कर रहा है पूरे बिहार की बाते है पूरे बिहार ने जब działa मिलतलांचल को अलग तरीके से अपना पनाएंगे वह दो इसों में पढ़के रहा जाएगा दोनों हिसों का विकास होगा दोनों इसों का डिवलप्मेंट होगा एसी चाहता है अलग मिधला राज बिलकुल आज वह हमारे धरना परदर्सन है उसमें हर समुधाई के लोग हैं नहीं कहते है वह कहते हैं कि अगर इनका आगया राज तो प्रामडू का वर्चस्व होगा हमारे जीना मुश्किल कर देंगे यह सब कहने की बात है यह सब आपके हर जगह दो-चार लोग ऐसे होते हैं इस तरीके के लोग होते हैं दो-चार हर जगह होते हैं लेकिन सच्चा ही है जब भी नाम दूरे राम के बिना जान की जी दूरे आज जान की जी उपेक्षिद होगे रहा गये हैं आज अगर वो नालंदा में होते पटना में होते तो उनका भी भाब्या नावरन मंदिर होता भव्य मुर्ति होता आज जानकी जी इतियास के पन्नों में दब के रह गए हैं वह मितला के साथ हमें साथ सही सौतेला बिहार किया जा रहा है क्योंकि आप जो समस्य बता रहें न सर वो पूरे बिहार में है मैं वहीं बात कह रहा हूँ अगर बिहार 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 की विकास नहीं होता दोनों के पास संसाधन जब पढ़ियाप्त होगा तो दोनों का विकास होगा जारखंड राज अलग हुई थी तो आज जारखंड राज भी तो बिहार से अलग हुई थी आज आप देख सकते हैं जारखंड की क्या इस्तिति है जारखंड के पास रोजगार है जारखंड के पास अच्छी सिक्षाय है लेकिन आज आज आप बिहार में जाके देखो मितल हमारा मुद्दा है इन सब चीजों को हम अपने तरफ से और हमारे समय सहर जातपात एक साथ हम रहा के मिलके उठते हैं अपने बाहर घर के बाहर से चलने नहीं देते चपल पहन के यह तो बहुत पुरानी बात हो गई यह आज की बात है आज की बात में अगर यह कोई आज साबीत कर दें तो आप जो यह बात आज से 50 साल पहले की बात बोल रहे हो लेकिन अभी ऐसा कुछ नहीं है हम साथ में मिल बैटके खाना भी खाते हैं उठते हैं बैटते हैं आप जाके कभी भी किसी समयदाई से पूछ सकते हैं कि ब्रामनों आप आप बाहिसे पताएंग साथ में मनाते हैं हम लोग का बैवहार आचरन सब एक जैसा है यह जो लराई लड़ी जा रही है यह इंडिविज्वल उची जाती की लराई नहीं है हम लोग समाज के हर तविके को उच्छ शिक्षा अच्छा स्वास वहां अगर पूछा जाए मिधलांचल के लोगों से त वो इनका वर्चोस्व होगा हमारा जीना हराम हो जाएगा मैं डेमोगराटिव बिगली बताती हूं मुच्छ जाती के लोग हर जगह हर एस्टेट पे यह कहीं भी चले जाए वो सबल है लेकिन यह सबसे बड़ा कॉंस्पेरेसी चल रहा है कि लोग समाज को बाटने में डिवाइड किया जा रहा है और जो समाजिक समरस्ता है उसमें जहार घोला जा रहा है आप कह रहें कि वहाँ पर उचा नेजा का भेदबाव नहीं मेरा एसा मानना है कि यह जो है प्रायोजित है यह आप वहाँ पे जो ग्राउंड लेवल पे है इस तरह की कोई बात नहीं है और सब को उचित अस्थान मिलता हुआ तो यह तमाम लोग जो हैं मिठलांचन से चलकर आए हैं और अगर अलग मिठला राज्य चाहिए उसी की मांग को लेकर आए दिन जब कोई ना कोई धना प्रदेशन होते रहता है और कभी न कभी हमेशा देखा जाता है कि आवाज बुलंद होते रहती है क्योंकि यह मांग बह प्रदेशन है